तो बाई लोग कैसे हो, तो स्वागत है आपका एक और नीव वीडियो में, और जैसे कि आप लोग जानते हैं, शाओमी ने बहुत बुरा करा बहुत सारे यूजर्स के लिए, मतलब यार जो सूपर वल्पेपर्स हैं, वो सिर्फ रेड्मी K20 प्रो को ही मिलेंगे, यहां तक क दिखाता हूं, गेट अप्स के अंदर जा करके, यहां पर देख सकते हैं, मेरे को एक बार अपडेट मिल चुका है, और मैं इसको अगेन अपडेट कर रहा हूं, और जैसे कि आप देख पा रहे हैं, यहां पर आपको और भी काफी सारे फीचर्स मिलते हैं, आप इनकी और इसके अंदर भी मैं सूपर वाल पेपर्स को यूज कर पा रहा हूं, और अगर आपको दोस्तों यह वीडियो पसंद आती है, तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिलकूर भी मत बूलेगा, और आप चाहें, तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर सकते हैं, तो ह अब भात करते हैं सूपर वाल पेपर की बार में, सबसे पहले एक बार आप इन वाल पेपर्स को देख लिझें, उसके बाद मैं आपको बताता हूं, यहां पर आप देखेंगे यह wallpapers पहले वाले से बहुत ज़दा बेटर है, क्योंकि इनके अंदर दोस्तों आपको new animation मिलती है, और यहां पर आप देख रहे हैं, इनको set करने का तरीका भी काफी अलग है, काफी different है, इसमें आप एक चीज को change कर सकते हैं, इस super wallpapers की location है, चाह मैंने पूरी तरह से बदल दिया है, तो दोस्तों यह feature आपको पहले नहीं मिलता था, बट अब आप use कर पाएंगे, जब आप unlock करेंगे, तो देखेंगे, वहीं पर आके यह stop होता है, तो इस तरह से आप इसे पूरा customize कर सकते हैं, तो enable करना दोस्तों इसे बहुत ही simple है, इसे कि हम इसको apply करेंगे, इसको पहले install कर लिजे, उसके बाद आपको यह earth वाला और मार्स वाला इनको भी आप install कर लिजे, तीनों को step by step install कर लिजे, इंस्टॉल करने के बाद अगला काम, आपको quick shortcut maker या फिर active launcher, जो भी आप को चीए shortcut के लिए, वो आप install कर सकते हैं, इस पर आपको आना है, और याद एखिएगा, पहले उन files को install कर लिजेगा, तब ही यहाँ पर आईए, तब ही यह work करेगा, फिर super wallpaper पर क्लिक कर दीजे, और यहाँ पर try का option दिखेगा, इस पर क्लिक करिए, और super wallpaper आ जाएंगे, हाला कि अभी आपको blank दिख रहा होगा, क्यो बिल्कुर, मतलब किसी other phone में use करेंगे, तो उसमें तो 100% बहुत अच्छे से work करेंगे, तो देखे, wallpaper पूरी तरह से यहाँ पर बिल्कुर अच्छे से work कर रहा है, ठीक है, और उसके बाद आप इसे customize भी कर सकते हैं, जैसे center, चाहा इसका guilt center, और जो first wallpaper है, वो भी अपनी चाहे आप उसका center change करिए, चाहे उसका guilt, कुछ भी change करिए, और उसके बाद जब आप उसे apply करते हैं, तो वो lock screen पर और home screen पर बहुत ही अच्छे से work करता है, और इसमें आपको animation भी बहुत better मिलती है, कोई hang lag नहीं है, update आपको बढ़िया मिलते रहेंगे, इस तरह से मैं एक बढ़िया और एक official feature है, हर एक phone के लिए, तो make sure कि दोस्ता आपको ये नई trick तो पसंद आई होगी, जरूर ट्राइ कीजेगा, आपको बहुत बढ़िया लगने वाला है, और बहुत ही आप enjoy करेंगे, हाला कि आपको वीडियो पसंद आई है, तो वीडियो को like कीजे, चैनल क subscribe कीजे, मिलता हूँ आपसे नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए, thanks for watching.